जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ शरीर की बीमारी, शरीर का दर्द, इस चीज़ से हमेशा के लिए मुक्ति पाने का मंत्र सिर्फ सात बार बोलना है आप लोगों को। उसी समय गारंटी के साथ आपका दर्द जितना भी, कितना भी तेज़ दर्द हो शरीर में, चाहे शरीर के किसी भी अंग में कितना भी तेज़ दर्द हो या कितनी भी बड़ी छोटी बीमारी आप लोगों को लगी हुई हो। जैसे आपने देखा है कुछ लोग ऐसे होते हैं जो जिनको पहले तो मतलब शुरू से कोई बीमारी नहीं थी, ठीक है, अचानक से उनके शरीर में बीमारियां बन जाती, जैसे शुगर की, ब्लड प्रेशर की, पीलिया की, हर तरह की बीमारियां अचानक से शरीर में पैदा हो जाती हैं। तो ये अचानक से क्यों होती है, आज इसका राज बताऊंगी मैं। और ये बताऊंगी कि जो मंत्र बताने जा रही हूँ आप लोगों को, ये एक ऐसा मंत्र है जो हर एक बड़ी छोटी बीमारी की काट करता है और आपको शरीर के दर्द से हमेशा के लिए मुक्ति दिलाता है। लेकिन आप लोगों को जो मंत्र बताने जा रही हूँ ये बहुत ज़्यादा पावरफुल मंत्र है और इस मंत्र को आपको जब जपना है जब आप पहले इसको सिद्ध कर लेंगे, ठीक है। इसको सिद्ध कैसे करना है ये मैं आप लोगों को बता दूंगी इस वीडियो में। आप इसको एक दिन में ही सिद्ध कर सकते हैं, वो भी इसके सिद्ध के उपाय होते हैं। जैसे पहला उपाय मैं आपको आसान सा बताऊंगी, जो आप अपने घर में ही इस मंत्र को एक दिन के अंदर सिद्ध कर लेंगे, फिर उसके बाद से आप इस मंत्र को कहीं भी प्रयोग कर सकते हैं। जैसे आपके शरीर में कभी भी आपको तेज दर्द देखने को मिले, जैसे कि आज के समय में जिनके ऊपर नेगेटिव शक्तियाँ भी होती हैं तो उनके शरीर में इतना तेज़ दर्द होता है, इतना तेज़ कि जैसे वो उनकी जान निकल जाएगी अभी, ऐसा दर्द होता है। तो आप ऐसे दर्द से भी मुक्ति पा सकते हैं बिल्कुल आसानी से इस मंत्र के ज़रिए से। खैर, हम कौन हैं आपको मुक्ति दिलाने वाले, ये तो मंत्र ही हैं जो आप लोगों को इन सब चीज़ों से हमेशा के लिए मुक्ति दिलाते हैं। तो जितने लोग व्यक्ति बीमार रहते हैं, शरीर की परेशानियों से बीमार है, शरीर के अंग में हर जगह दर्द रहता है, वहाँ उस चीज़ से परेशान है, तो उन्हीं व्यक्तियों के लिए मैं आज मंत्र लेके आई हूँ ताकि उनकी परेशानियाँ हल हो सके और वो अपनी लाइफ में पहले की तरह जैसे ठीक ठाक रहते थे वैसे ही रहने लगे। तो चलिए दोस्तों, मैं आप सभी भक्तों को इस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी के साथ बताऊंगी। लेकिन बताने से पहले आप सभी भक्तों से एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलने वाली है जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी।
जितने भी माता काली के भक्त हैं या फिर अन्य देवी देवता के भक्त हैं, वो भक्त भी इस मंत्र को यूज़ कर सकते हैं। जैसे कुछ भक्त ऐसे हैं जिनके घर में बहन, भाई, माँ बापों को इन सब चीज़ों की बीमारी होती है और शरीर में दर्द रहता है, घुटनों में, कहीं भी जगह मतलब शरीर के किसी भी अंग में, तो आपको सिर्फ इस मंत्र को सात बार बोलना है। पहले इसको आपको सिद्ध कर लेना है। सिद्ध करने के बाद आप उस व्यक्ति के पास खड़े होके उसके सर पे हाथ धर के या वैसे खड़े होके भी बोल सकते हैं सात बार इस मंत्र को। जैसे ही आप ये मंत्र सात बार बोलेंगे उसी टाइम वो व्यक्ति ठीक हो जाएगा। उसी टाइम उसके दर्द पीड़ा जो भी कुछ है, बीमारी सीमारी है, वो आप उसी टाइम से कट जाएगी जब आप इस मंत्र का प्रयोग करेंगे। तो चलिए पहले मैं आप आप लोगों को सामने मंत्र दिखा रही हूँ, आप इस मंत्र को नोट कर लेना अच्छे से, फिर उसके बाद आप इसको याद करके सिद्ध करना, ठीक है। ए सरसों पीला सफ़ेद और काला, तू चलना फिरना भाई सा चला, तोरण बाण से गगन फट जाए, ईश्वर महादेव की जटा कटाए, डाकनी योगनी भी भूत पिचास, काला पीला प्रेत सुसंच, काला पीला श्रेत सुचंत, सब मार काट धरूं खेत खरिहान, तेरे नज़र से भागे भूत ले जान, आदेश देवी कामरू कामाख्या माई की। ठीक है, ये वाला मंत्र है जिस मंत्र से आप हर एक बीमारी से मुक्ति पा सकते हैं, हर एक शरीर के दर्द से मुक्ति पा सकते हैं। अब जब आप इस मंत्र को सिद्ध करेंगे तो सात बार बोलेंगे, ठीक है। और जब आप इस मंत्र को सिद्ध कर लेंगे एक दिन में, तो आप इस मंत्र को सिर्फ एक बार बोलेंगे। जब किसी व्यक्ति के शरीर में दर्द हो या कोई बीमारी हो तो वो बीमारी की काट उसी समय से होना स्टार्ट हो जाएगी और माँ काली स्वयं अपने पास उसको धारण करेगी और उस व्यक्ति को सुरक्षित करेगी जो व्यक्ति को बीमारियों ने जकड़ रखा है, पकड़ रखा है, शरीर के दर्द ने सबसे ज़्यादा परेशान कर रखा है, ठीक है। तो इस तरह से शरीर की हर एक बीमारी की काट करी जाती है। शरीर के हर एक दर्द की बीमारी जो भी होती है उन सब चीज़ों की काट इस मंत्र से करी जाती है। तो ज़्यादातर ये मंत्र आप लोगों को कहीं नहीं मिलेंगे, सिर्फ तांत्रिकों के पास होते हैं और भक्तों के पास मिलेंगे। भक्तों में से बहुत कम भक्तों के पास होंगे, ज़्यादातर आपको ये मंत्र तांत्रिकों के पास मिलते हैं। तो इसी मंत्र से हर एक तांत्रिक जब भी व्यक्ति को ठीक ठाक कर देते, तो आप भी कर सकते हैं घर बैठे बैठे, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। इस मंत्र को सिद्ध कैसे करना है, एक आपको पानी में दूध डालना है, ठीक है, इसमें थोड़े से काले तिल डालने, दो लौंग डाल के इस मंत्र को सात बार बोल के उस पानी को आपको सहरा देना है, ये मंत्र सिद्ध हो जाएगा। फिर एक बार मंत्र बोलो, तुरंत कार्य करेगा। चलिए दोस्तों, मैंने आपको अच्छे से समझा दिया, कुछ पूछना है कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता की, ओम नमः।